आप सभी लोगों का मारे यूटूब चैनल पर सौगत हैं सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट लेकिए आप मेरा चैनल सब्क्राइब कीजिए ताकि बाकी लोगों को इसका फायदा मिले क्योंकि आप जब सब्क्राइब करोगे तो मेरा जो चैनल लिंग और वीडियो यूटूब चैनल पर उपर के लेवल पर वढ़ते जाएगा ताकि लोगों के नजरों मेरा सब्सक्राइब करते तो किस प्रकार ली जाती है वहां बताना चाहूंगा मैं यहां भेट कलम है है जोड कलं में जिचे का ते अपरोज ग्रफटिंग तो देखिएहगा हम पनी दालते प्लांड को सो मैं देखने का कि जो जो निटियो पार्ट है उसके ऊपर की सब्कूप सब्ढकों आपको बढ़ने देने कानेôi में नीचे से निखे अडान जो ग्रफ प्तिंग है क्यो तो यहां से ग्राप्ट आप जओईन है उसके नीचे के पार सब्सक्रस निकली है वहां इस टौक रूट जो मूल पउदा है उसकी ब्रेंच ए तो इसे तोड़ लेना स हर अधरवायच कि जो मूल पौधे का जो ब्रैंच है जी स्टॉक रूट कहते है वहां इतना स्पीडली बढ़ता है कि आपकी जो कलम है वहां कुछ दिन के बाद में मर जाती है और हमें ऐसा लगता है कि हमारा ग्राप्टिंग प्लांट ओरिगनल है और फिर बाद में हम दो नरसरी वाले को देते यार मैंने खरीदा क्या ता और लगा गया कभी-कभी ऐसा होता मैं यह नहीं कहना चाहूंगा कि नरसरे वाले ने उल्लू नहीं बनाते या तो दूसरा क्वालिटी का प्लांट में देते लेकिन यहां कियार किस प्रकार लेनी कि यहां बात्य आउश्यक है क्योंकि ज कि ग्राप्टिंग इतनी बड़ी ब्रैंच निकल गए विध्यान नी दियाम है क्योंकि प्लांट एक में को चिपके हुए थे उस वज़े से तो नीचे से इतनी बड़ी लगभग तीन से चार इंच लकड़ी नीचे की ओरिजनल पवदे की बड़ी हो गई है और वो इतनी बड़ी होगी और धीरे से जो ग्राप्टिंग जो पार्टे सायान सक्षे सवाली उमर जाएगी इस प्रकार आपको केर लेने का है कि रूटी स्टॉक जो है हमारा तो रूटी स्टॉक यहने जॉइन पार्ड के नीचे जितनी भी ब्रैंच निकलती है वह आपको तोड़ते अंकुर निकलते उसे तोड़ते रहिएगा एक ख्याल में तो यहां आपको इस प्रकार केर लेने की है जनरल यह आपको और बताना चाहूंगा मैं चिकू के जो पाउदे आप खरीद के लाते और गुलाब के उन पाउदों में अक्सल लोग केर नहीं लेते और जो और जो कि कलम बांदी जाती है और जो हम खरीद के लाते चिकू प्लैंट तो जो मूल पाउदा जो रहता है जिस पर ग्राप्टिंग की हो दिये वहां के नीचे से ब्रैंच निकलती खिरनी के और अपने को लगता है क्या ग्रोथ हो रही स्पीड ली और उस ग्रोथ को हम तोड़त वगिोस का उस बेघ़र को टाइब एक याल में रखेग़न, यहां देखेगा एक फिर से एक पुदा इसमें भी देखेगा यहां जुएंड वाले पाउड से निकल रही है बोरिजनल देखीगा रूटी स्टॉक से यहां देखेगा दो केर लेने का है तो यहाँ केर लेने के लिए इस्पेशल आपको टाइम नहीं निकालना है जब कभी आप पानी देते हैं पाउधे को तो इतना चेक कर लीजिएगा कि पाउधे में कौन सी ब्रेंच